और क्या हाल है मेरे दोस्तों, मैं आप सभी दोस्तों का shwetapaakkala में स्वागत के साथ साथ अभिनंदन करती हूँ। आप लोग कैसे हो? आज shwetapaakkala में बना हरी पत्तेदार methi के पत्तों के द्वारा तैयार थेपले, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होंगे। इतनी सॉफ्ट ये थेपले बन के तैयार होते हैं कि चाहे आप इसको ब्रेकफास्ट बनाइए, लंच बनाइए, थेपले को आप सफ़र के लिए बना सकते हैं, बच्चों के टिफ़िन के लिए बना सकते हैं। आप इसको एक से दो दिन तक एंजॉय कर सकते हैं। बहुत थोड़ी सामग्री के द्वारा ये methi के थेपले बन के तैयार हो जाते हैं। चलो दोस्तों, हम आप इसको मिलके बनाना शुरू करते हैं। ताज़ी हरे पत्तेदार methi के पत्तों के द्वारा तैयार थेपले। methi के पत्तों के द्वारा थेपले बनाने के लिए 250 ग्राम हमने methi का एक बंच लिया था। बंच को अच्छी तरह से चुन के साफ कर लिया। इसमें से सिर्फ पत्ते वाले हिस्से को हमने निकाल के तैयार करना है। जो डंठल होती है उसको साइड कर देते हैं और पत्ते पत्ते को चुन के निकाल लेते हैं। जब methi को हमने चुन के साफ़ कर लिया, उसके बाद इसको 4 से 5 पानी से अच्छी तरह से धुल के साफ़ कर लेते हैं, जिसमें इसमें कोई मिट्टी वगैरह ना हो। और उसके बाद इसको 1 घंटे के लिए छन्नी के अंदर रख दिया था। और इस तरह से देखिए थेपले बनाने के लिए methi के पत्ते तैयार हैं। अब इन methi के पत्तों को हमने छोटे टुकड़े में काट के तैयार कर लेना है। methi के पत्तों को काटते समय अगर कोई डंठल वगैरह रहेगी तो आप उसको निकाल के साइड कर दीजिए। और इस तरह से देखिए पूरे methi पत्तों को जितना बारीक आप इसको काट सकते हो उतना बारीक आप इसको काट के तैयार कर लीजिए। आप इसको कैंची के भी द्वारा काट सकते हैं। जितना बारीक आप इसको काट के तैयार करेंगे थेपले उतनी ही टेस्टी बन के तैयार होंगे। अब इसके अंदर एक कटोरी बारीक कटी हुई धनिया के पत्तों को भी डाल देते हैं। डालने के बाद methi के पत्ते और इसको दोनों को मिला के तैयार कर लेते हैं। इसको रख देते हैं साइड में। इसके लिए एक चटपटा सा मसाला तैयार कर लेते हैं। 1 इंच अदरक का टुकड़ा लिया जिसको लंबाई में काट लिया, 1 टेबलस्पून जीरा लिया है, 5 से 6 पीस लहसुन की कलियां लिया और 2 से 3 पीस हमने हरी मिर्च लिया है। सबसे पहले एक मिक्सी का जार ले लेते हैं। जार के अंदर ही चारों सामग्री को डाल देते हैं। थोड़ा सा हमने पानी डाल दिया और बढ़िया बारीक इसका पेस्ट बना के तैयार कर लेते हैं। इस तरह देखिए अदरक, हरी मिर्च, लहसुन और जीरे का पेस्ट बन के तैयार हो गया। इसको भी रख देते हैं साइड में। एक थाली के अंदर हमने 400 ग्राम गेहूं का आटा लिया है। आटे के अंदर सबसे पहले स्वाद के अनुसार पौना टेबलस्पून नमक को डाल देते हैं। 2 टेबलस्पून इसके अंदर हमने सफ़ेद वाली तिल डाल दी। आप चाहें तो अजवाइन या जीरा वगैरह भी साबुत डाल सकते हैं। आधा टेबलस्पून इसके अंदर हमने गरम मसाला डाल दिया। मसालों को आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं और मसाले खाते हैं तो उसको भी डाल लीजिए। अब इसके अंदर हमने लगभग 3 से 4 टेबलस्पून बेसन को डाल दिया। ग्राम में बेसन 50 ग्राम के करीब है। आधा टेबलस्पून इसके अंदर हमने हल्दी पाउडर डाल दिया। अब इन सारी सामग्री को पहले ड्राई हमने अच्छी तरह से मिला के तैयार कर लेना है। मिलने के बाद देखिए तैयार हो गया। अब इसके अंदर जो methi और धनिया के बारीक टुकड़े में कटे हुए पत्ते हैं इनको इसके अंदर डाल देते हैं और साथ ही साथ जो अदरक, हरी मिर्च, लहसुन का पेस्ट बना के रखा है पूरे पेस्ट को भी इसके अंदर डाल दिया। इन सारी सामग्री को आटे के साथ अच्छी तरह से हल्का सा मसलते हुए मिला के तैयार कर लेते हैं। अभी इसके अंदर हमने पानी को नहीं डालना है, पहले methi के साथ अच्छी तरह से मिला के तैयार कर लिया। अब इसके अंदर लगभग 2 से 3 टेबलस्पून हमने तेल को डाल दिया है।
तेल को भी अच्छी तरह से आटे के साथ मिला के तैयार कर लेते हैं। अब इसके अंदर थोड़े थोड़े पानी को डालते जाते हैं और इसको आटे की तरह गूँथ के तैयार कर लेते हैं। एक बार की बहुत ज़्यादा पानी को मत डालिएगा। अब इसके अंदर एक बार की ज़्यादा पानी डाल देंगे तो आटा गीला हो जाएगा और इस तरह देखिए आटा गूँथ के तैयार हो गया। अब इसको लगभग तीन से चार मिनट तक अच्छी तरह से हमने मसल के तैयार कर लेना है, क्योंकि जितना बढ़िया आप इसको मसल के तैयार करेंगे उतने ही सॉफ्ट इसके थेपले बन के तैयार होंगे। और इस तरह देखिए पूरे आटे को हमने गूँथ के तैयार कर लेना है। बहुत ज़्यादा टाइट नहीं, बहुत ज़्यादा लूज़ नहीं, बढ़िया एकदम से परफेक्ट आटा गूँथ के तैयार हुआ है। अब इसके द्वारा हमने थेपले को बना के तैयार कर लेना है। जैसा छोटा बड़ा साइज आपको थेपले का बना के तैयार करना हो उतना ही इसके अंदर से आटे की आप लोई को निकाल लीजिए और हाथों पे रख के इसको अच्छी तरह से गोल कर लीजिए। इसके ऊपर हमने थोड़ा सा सूखा आटा लगा लेना है। आटा को लगाने के बाद इसको बेलन सहायता से एकदम से पतला बेल के तैयार कर लेना है। थेपले बहुत ज़्यादा मोटे नहीं बनते, थोड़े पतले रहते तभी इसका स्वाद बढ़िया बन के तैयार होता है। इन छोटी छोटी बातों का आप ध्यान रखेंगे तो मेथी के पत्तों के द्वारा तैयार थेपले एकदम से परफेक्ट और सॉफ्ट बन के तैयार होंगे। इस पीस को हमने एक थाली के अंदर रख देना है। इसी तरह पतले पतले थेपले को थोड़े से बना के तैयार कर लेते हैं, उनको सेक लेते हैं या फिर आप किसी की हेल्प भी ले सकते हैं। गैस पे पहले हमने तवा रख दिया था, तवा अच्छी तरह से गर्म हो गया। गर्म तवे के ऊपर एक थेपले को डाल देते, पंद्रह से बीस सेकंड इसको इसी तरह रहने दिया। उसके बाद इसको हमने पलट दिया। पलटने के बाद इसके ऊपर तेल लगा दिया। अलट पलट के दोनों तरफ से इसको हमने सेक के तैयार कर लेना है। इसको हमने दबा दबा के कुरकुरे नहीं करने हैं, सिर्फ अलट पलट के सेक के तैयार करना है, जिससे अच्छी तरह से पक जाए। पतले होते तो बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता। एक को बना के हमने छन्नी के ऊपर रख दिया, दूसरे को भी हम इसी तरह बना के तैयार कर लेते हैं। आप थेपले को दो तीन दिन बाद यूज़ करना हो, कहीं सफ़र पे लेके जाना हो तो इसके रखने का तरीका बिल्कुल अलग है। आप एक कटोरा रख लीजिए, उसके ऊपर एक छन्नी रख लीजिए, कोई भी छन्नी हो या फिर आटा चालने वाली, उसी को रखने के बाद आप एक एक पीस थेपले को इसके अंदर रखते जाएंगे तो ये थेपले काफ़ी दिन तक ख़राब नहीं होते। और इसी प्रोसेस के द्वारा पूरे थेपले को हमने सेक के तैयार कर लेना है और इसको छन्नी के ऊपर रखते जाते हैं, जिससे चारों तरफ से इस पर हवा भी लगती रहे और ये सुरक्षित भी रहे। इस तरह से मेथी के थेपले आप बना के तैयार करेंगे, ये थेपले एकदम से सॉफ्ट बन के तैयार होते हैं। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती, वीडियो पसंद आती तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें और मुझे कमेंट करके बताइएगा ये थेपले की रेसिपी आपको कैसी लगी। एकदम से सॉफ्ट थेपले बन के तैयार हुए हैं। आप इसको किसी भी सब्जी के साथ खाइए, अचार के साथ खाइए, चाय के साथ खाइए या फिर इसको ड्राई भी खा सकते हैं। इसके साथ साथ सेहत का पूरा ध्यान रखिए, हेल्दी बनाइए, हेल्दी खाइए। आपने अब तक कीमती समय निकाल के हमारा वीडियो देखा, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।